घर पर बने हुए फ्रेश और हाइजीनिक Pizza Base बनाने में एकदम आसान है और इसका स्वाद बाहर वाले Pizza Base से कहीं ज़्यादा बेहतर आता है। तो चलिए अब इस रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले Pizza Base के लिए हम आटा प्रिपेयर करते हैं, डो तैयार करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने दो कप जितना Maida ऑल पर्पस फ्लावर लिया है और इसको एक बार मैंने छान लिया था। अब इसमें बारीक वाली दो बड़े चम्मच जितनी सूजी डालना है। सूजी डालने के बाद यहाँ पे मैंने तीन चीज़ें अलग करके रखी है। एक चम्मच चीनी है, एक चम्मच ड्राई yeast है और एक चम्मच नमक है। ये तीनों चीज़ें हम आटे में डाल देते हैं। दोनों वन टीस्पून, तीनों वन टीस्पून जितनी मेज़रमेंट से लिया है। फिर एक बड़ा चम्मच जितना तेल डाल देते हैं। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डाल दी। अब हाथ की सहायता से पहले सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे जो मैंने yeast जो यूज़ किए वो ड्राई एक्टिव yeast है। और अब गुनगुना पानी से हमें इसका डो प्रिपेयर करना है और इसका डो की कंसिस्टेंसी हमें पराठे जैसी रखनी है। बहुत ज़्यादा रनी ना हो वो भी ध्यान रखना है और एकदम हार्ड ना हो वो भी ध्यान रखना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम पहले डो प्रिपेयर कर लेते हैं। ये देखिए Pizza Base का डो है वो मैंने प्रिपेयर कर दिया है और इसके आप कंसिस्टेंसी देखिए सेमी सॉफ्ट है, परफेक्ट कंसिस्टेंसी हमें ऐसी ही चाहिए। तो यहाँ पे डो लगा दिया है। अब ढक्कन बंद कर देते हैं और इस डो को एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देना है। डो थोड़ा सा फूल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा और बाद में हम इसके आगे की प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। एक घंटे के बाद डो अच्छे से सेट हो चुका है, थोड़ा सा फूल गया है। अभी इसको हाथ की सहायता से थोड़ी देर और मसलना है और ये देखिए हमारा डो एकदम सुपर सॉफ्ट हो गया है। अब डो को सरफेस पे ही ले लेते हैं तो थोड़ा सा सूखा आटा छिड़कते हैं और हाथ की सहायता से थोड़ा सा मसल कर मसल कर स्मूथ कर लेना है। एकदम क्रैक ना हो इस तरह का स्मूथ डो तैयार हमें पहले कर लेना है। तो ये देखिए अच्छे से मैंने मसल लिया है और अब इसके हम चार टुकड़े करते हैं, चार पार्ट्स करते हैं। हमने जो मेजरमेंट लिया है उसमें से टोटल चार Pizza Base बनेंगे। तो यहाँ पे इक्वल मैंने चार पार्ट कर दिए हैं। अब एक भाग को उठाते हैं और हाथ की सहायता से पहले गोल गोल इस तरह से घुमा लेते हैं और सरफेस पे रखकर भी इस तरह से एकदम स्मूथ कर देते हैं। ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप इग्नोर मत करना। और अब थोड़ा सा सूखा आटा इसके ऊपर डालते हैं, बहुत थोड़ा सा ही ज़रूरत लगेगी क्योंकि हमारा डो परफेक्ट बना है इसके लिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा डाल दिया और अब एक बेलन की सहायता से उसको हमें रोल कर लेना है।
जैसे हम मीडियम जो इसकी जो साइज़ है वो जो हम रोटी बनाते हैं वो ऐसी रखनी है और उसकी जो कंसिस्टेंसी है यानी कि जो थिकनेस है वो हमें पराठे जैसी रखनी है, यानी कि थोड़ी सी मोटी रखनी है। तो इस तरह से इसको पहले हम रोल आउट कर लेते हैं और देखिए रोल आउट करने में कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और फिर रोल आउट हो जाए तो इसके ऊपर हम एक फोक स्पून से इस तरह से मार्क लगा देंगे ताकि बेक होते वक्त ये एकदम फूल ना जाए इसके लिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मार्क लगा दिया है और ये परफेक्ट एक Pizza Base बना है। और ये देखिए इसकी थिकनेस इतनी रखनी है। तो हमने जो बाकी चार पार्ट्स अलग किए हैं उसको भी थोड़ा सा हम इसी तरह से बेल लेते हैं। तो दो Pizza Base मैंने बना लिए हैं, इसको वायर रेट पर रख देना है और चलिए अब फटाफट से इसको ओवन में बेक करने के लिए रख देते हैं। परफेक्ट बने हैं, चलिए अब बेक कर लेते हैं। ओवन को मैंने 180 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर 10 मिनट तक प्रीहीट करके रख दिया था। प्रीहीट हो चुका है तो Pizza Base को इसमें बेक करने के लिए रख देते हैं। तो वायर रेट को हम ओवन में डाल देते हैं और अब इसे फिर से 10 मिनट तक 180 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर दोनों रोड ऑन करके बेक कर लेते हैं। हमारा Pizza Base perfect bake होके तैयार हो जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा Pizza Base बेक होके तैयार है। मैंने चारों Pizza Base बेक कर लिए हैं और ये देखिए आपको लगता है कि हमने घर पर बनाया है, एकदम बाहर जैसा ही इसका टेक्सचर, लुक और स्वाद तो बाहर जैसे पिज़्ज़ा, बाहर के Pizza Base से भी ज़्यादा आया है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया बेक हो चुका है। और हाँ, मैंने ओवन में से निकाल कर उसको 10 मिनट तक पंखे के नीचे एकदम रूम टेम्परेचर पर तक ना आ जाए तब तक ठंडा कर लिया था। तो तैयार है homemade pizza base, fresh and hygienic. तो आज की ये Pizza Base की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे औरों के साथ शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अब एक अगली नई रेसिपी में।